अहम खबर की आरक्षण को लेकर pm modi ने विपक्ष को फिर घेरा है। SC, ST, OBC आरक्षण पर राजनीति करने का आरोप उन्होंने लगाया। विपक्ष को वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करे, वहां जाकर मुजरा भी करना है तो करे। pm modi ने यह कहा है, जब तक जान है आरक्षण पर अपनी लड़ाई जारी रखूंगा।
india alliance को अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें, उनको वहां जाके मुजरा करना है तो भी करें। मैं SC, ST, OBC आरक्षण के साथ डट करके खड़ा हूं, खड़ा रहूंगा, जब तक जान है लड़ता रहूंगा।
और आठ राज्यों की अट्ठावन सीटों पर वोटिंग लगातार जारी है। तीन बजे तक की बात कर ली जाए, उनचास दशमलव दो शून्य फीसद मतदान हुआ है। बिहार में की अगर बात कर ली जाए, पैंतालीस दशमलव दो एक परसेंट वोटिंग, हरियाणा में छियालीस दशमलव दो पांच परसेंट वोटिंग, जम्मू कश्मीर में चवालीस दशमलव चार एक फीसद वोट अब तीन बजे तक डाले गए हैं। झारखंड में चौवन दशमलव तीन चार परसेंट, ओडिशा में अड़तालीस दशमलव चार चार परसेंट, उत्तर प्रदेश में तिरालीस दशमलव नौ पांच फीसद वोटिंग हुई है, जबकि पश्चिम बंगाल में सत्तर फीसद से ज्यादा वोटिंग हो गई है, जबकि दिल्ली में चवालीस परसेंट से ज्यादा वोटिंग हुई है। तो अलग-अलग जगहों के वोटिंग परसेंटेज आने लगे हैं। तीन बजे तक का ये वोटिंग परसेंटेज का आंकड़ा है। कई दिग्गज, तकरीबन आठ सौ नवासी दिग्गज जो हैं, प्रत्याशी जो हैं वो मैदान में हैं। महबूबा मुफ्ती जैसे दिग्गज इस राउंड में पार्ट कर रहे हैं। और क्या वोटिंग परसेंटेज है तीन बजे तक का, वो हमने आपको बता दिया। निरहुआ, धर्मेंद्र यादव, बड़े लड़ैया एक तरफ हम आपको दिखा रहे हैं इस चरण में। आठ राज्यों के अट्ठावन सीटों पर वोटिंग और दिग्गजों ने अपना वोट कास्ट भी किया है। दिल्ली की जो सात सीटें हैं उनमें आज वोट कास्ट हो रहे हैं। छठे चरण का ये चुनाव, पांच फेज में चार सौ उनतीस सीटों पर मतदान हो चुका है और एक जून को आखिरी छप्पन सीटों पर वोटिंग होनी है।
और जो हमारे सहयोगी हैं वो लगातार अपडेट के साथ आपको नजर आ रहे होंगे। अमित कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, शंकर आनंद दिल्ली से आपको नजर आ रहे होंगे, सर्वेश दुबे प्रयागराज के हाल हमें बताएंगे। आ, सबसे पहले शंकर आपके पास मैं आना चाहूंगा। मेरा ख्याल है दिल्ली इसी एक राउंड में कंप्लीट हो जाएगी और गर्मी भी भीषण है, इन सबके बीच क्या अपडेट शंकर?
निश्चित तौर पे देखिए, राजधानी दिल्ली का जो पारा है वो काफ़ी चढ़ा हुआ है और अगर राजनीतिक पारे की बात करें तो राजनीतिक पारा भी काफ़ी चढ़ा हुआ है, क्योंकि जिस तरह से वोटिंग परसेंटेज देखने को मिल रहा है और जिस तरह से वोटिंग हो रही है, लोग तो निकल रहे हैं, लेकिन ये चवालीस परसेंट पैंतालीस परसेंट बहुत ज़्यादा नहीं माना जा सकता है। हो सकता है कि देर शाम तक लोग अपने घरों से बाहर निकलें और अभी भी तमाम लोगों से अपील की जा रही है लगातार, चाहे election commission की बात करें या स्थानीय राजनेताओं के द्वारा जो अपील की जा रही है कि लोग अपने घरों से निकले और अपने मतदान का प्रयोग करें। निश्चित तौर पे कह, कह सकते हैं कि ये देश का एक सबसे बड़ा एक लोकतंत्र का एक सबसे बड़ा ये पर्व है। लोग अपने घर से जब निकलेंगे और मतदान करेंगे तो निश्चित तौर पे या आपकी जब चुनी हुई सरकार आएगी तो निश्चित तौर पे आपको भी खुशी होगी। और इसी बात को लेकर अभी भी लोगों से अलग-अलग विधानसभा में, लोकसभा क्षेत्र में जाकर के लोग जाके अपील कर रहे हैं। लेकिन अगर बात करें लोकसभा चुनाव की अगर बात करें तो यहाँ पर सबसे जो हॉट सीट की अगर बात करें तो दिल्ली का जो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली है वहाँ पर सबसे हॉट सीट माना जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर मनोज तिवारी जो एक बहुत चर्चित अभिनेता हैं, गायक हैं और दिल्ली के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं, तो एक तरह से कहा जा सकता है।
जी।
और उनका जो उनकी जो लड़ाई है जो इस चुनाव में वो है कन्हैया कुमार के साथ में।
हाँ।
तो कन्हैया कुमार या और दोनों में एक और कॉमन चीज़ है कि दोनों बिहार के रहने वाले हैं, तो एक तरह से कह सकते हैं कि ये काफ़ी जो एक फाइटिंग वाला जो एक सीट है। और दूसरी तरफ देखा जाए नई दिल्ली सीट की अगर बात करें तो नई दिल्ली जो लोकसभा सीट है ये काफ़ी चर्चा का केंद्र है, क्योंकि यहाँ पर जो पूर्व सुषमा स्वराज रही हैं, सुषमा स्वराज दिवंगत नेता रही हैं, BJP की कई काफ़ी कद्दावर नेता रही हैं, तो उनकी बेटी इस बार चुनाव में खड़ी हुई है।
जी। जी।
तो कहा जा सकता है दिल्ली का राजनीतिक पारा काफ़ी चढ़ा हुआ नजर आ रहा है।
ठीक। जी।
जी।
दिल्ली में दोनों ही पारे चढ़े हुए नजर आ रहे हैं। वैसे पारे कम थे, फिर अचानक से किसी को जमानत मिल गई और फिर पारा एकदम ऊपर पहुंच गया। अमित कुमार भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अमित, क्या हाल सिवान से?
देखिए बिल्कुल, यहाँ पे अगर सिवान की बात करें तो सिवान में प्रचंड गर्मी है और सियासी तापमान भी चढ़ा हुआ है। इस बीच वोटर जो है वो भी पूरे मिजाज के साथ जो है वो वोट कास्ट करने आए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जिन वोटरों ने वोट कास्ट कर लिया है। ये बताइएगा कि आपने वोट दे दिया? हाँ। थोड़ा इंक दिखा दीजिए, नीली स्याही जो लोकतंत्र की सबसे खूबसूरत स्याही है, आपकी उंगली पे जो लगी होगी। हाँ हाँ, आप अच्छा, किन मुद्दों पे वोट करने आई हैं आप?
अथी नहीं बता सकते।
मतलब विकास, नौकरी क्या चाहती है, किस तरह के बदलाव चाहती है, या जो सरकार है बेहतरीन सरकार है?
नहीं विकास चाहते हैं। हाँ।
विकास चाहते हैं। आप बताइए सर, आपने वोट दे दिया?
हाँ, वोट दे दिए, बढ़िया से शांतिपूर्ण
हाँ, किन मुद्दों को लेकर के वोट किया आपने?
सब यहाँ की व्यवस्था वगैरह के लिए।
हम्म,
हाँ, बढ़िया सरकार रहे, बढ़िया काम करे, हम लोग यही नहीं चाहेंगे सरकार से।
आपने भी वोट किया? किन मुद्दों को लेकर के वोट किया?
जी जी हाँ। सिवान का विकास हो, हम लोग यही चाहते हैं सिवान का विकास हो, शांति रहे।
विकास हो, सही बात है।
हाँ।
आप बड़ा सेल्फी वेल्फी ले रही थी, आप बताइए किन किन मुद्दों पर वोट किया आपने?
किन मुद्दे पे विकास के, मतलब सिवान में विकास हो और और
हाँ हाँ, सिर्फ सिवान में या देश में भी विकास हो? राष्ट्र राष्ट्र हाँ
में पूरा देश में हो, सिवान का भी हो, पूरा देश में हो।
हाँ, बेहतर सरकार आए, हाँ, बेहतर सरकार जो काम कर रही है वो रहे आगे, वही रहे।
हाँ, हाँ वहीं रहे। हाँ जी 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 जी।
चलिए, तो और भी वोटर हैं। आप बताइए सर, गर्मी ने परेशान कर रखा है, लेकिन वोट का चोट तो आपने दे दिया।
जरूर जरूर, वोट वोट देना हमारा कर्म है, हमारा धर्म है।
हाँ
वोट हर इंसान को देना चाहिए।
हाँ, लेकिन आपको नहीं लगता कि जितना बेहतर व्यवस्था यहाँ पे प्रशासन ने किया, निर्वाचन आयोग ने किया, टेंट समियाना लग रहा कि शारीरिक समारोह है, लेकिन वोटर उस तरह से है नहीं, होने चाहिए वोटर।
जी जी, ये सर ये गर्मी के कारण है सर, इतनी भयंकर गर्मी है, कुछ लोग शाम को आने का सोचे होंगे, कुछ लोग सुबह दे के चले गए होंगे।
हम्म हम्म
शाम को भीड़ होगी चार बजे के बाद।
हाँ, लेकिन आज का दिन निकल जाएगा, मैडम मुस्कुरा रही हैं, थोड़ा आगे आ जाइए आप।
हाँ, इस समय।
आज का दिन निकल जाएगा, टाइम निकल जाएगा, छह बजे के बाद चाह के भी आप गर्मी ठंडा बरसात कुछ भी हो, आप वोट तो नहीं कर पाएंगे।
देखिए, हमने अपना कर्म किया, हमने वोट दिया। जनता को अपने जागरूक होना चाहिए, आना चाहिए, वोट देना चाहिए।
जो लोग अब तक नहीं आए हैं उन News18 के माध्यम से उनसे क्या कहेंगे?
उनसे यही अपील, आइए वोट दीजिए और देश का विकास करवाइए।
जी,
देश के विकास में अपना योगदान कीजिए, मतदान कीजिए। आप बताइए मैडम।
जी, मैं गोपालगंज से हूँ, मैं वहाँ सिवान में।
हाँ, नहीं, आ, आपने वोट कहीं भी किया है, लोकतंत्र को तो मजबूत किया ना। क्या चाहती हैं, सरकार बेहतर है, बेहतर सरकार बनी रहे, क्या चाहती हैं?
जी, बेहतर सरकार बनी रहे, देश में पूरा विकास हो, सब लोग के लिए भी सरकार अच्छा करे, बस।
हाँ हाँ, बस अच्छा करे। महिलाएं जो हैं वो पूरी तौर से मोर्चा संभाली हुई हैं और कहना है इन लोगों का कि आ, वोट प्रतिशत भले ही सिवान का भी थोड़ा कम है, लेकिन जैसे थोड़ा समय ढलेगा गर्मी की मिजाज में थोड़ी नरमी आएगी, यहाँ पे वोटरों का कतार एक बार फिर से नजर आएगा, ये उम्मीद जता रही हैं।
जी, ठीक,
देखिए वोटर जो हैं वो एक एक करके आ भी रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि विश्वास है कि लोकतंत्र जो है वो सिवान में भी मजबूत होगा।
जी जी, ठीक,
और जिस तरह से सुबह से वोट प्रतिशत जो है वो अन्य जो आठ लोकसभा क्षेत्र है सिवान को मिलाकर के, तो सभी जगहों पे वोट प्रतिशत में उतार चढ़ाव नजर आ रही है।
जी जी,
तो सिवान में भी जो है थोड़ी देर में वोट प्रतिशत में वृद्धि होगी।
आ, आएंगे आएंगे आपके पास फिर से आएंगे। सर्वेश भी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। आ, सर्वेश, क्या कुछ अपडेट वोटिंग परसेंटेज का, वोटर का ईवीएम से संगम हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है, रफ्तार कैसी है, मुद्दे कौन कौन से हैं? सर्वेश।
हाँ, बस थोड़ी देर में हम लोग।
देखिए, मैं आपको बता दूं कि संगम नगरी प्रयागराज में जैसे आपने कहा कि बहुत ज्यादा मतदाताओं ने सुबह के टाइम उत्साह दिखाया था, लेकिन लगातार गर्मी पड़ रही है, टेम्परेचर करीब 45 डिग्री है। और इस वक्त मैं आपको दिखाऊं कि मैं फूलपुर लोकसभा सीट के झूसी इलाके में हूं और ये झूसी कोहना का ये प्राथमिक विद्यालय है, जहां पर आप देखिए कि इस समय चार बूथ हैं। अब बिल्कुल भीड़ यहां पर नजर नहीं आ रही है, इक्का दुक्का यहां पर जो वोटर हैं वो यहां पर पहुंच रहे हैं, लोग अपने मताधिकार का प्रयोग करें। तीन बजे तक जो आधिकारिक आंकड़े आए हैं, दो लोकसभा सीटें प्रयागराज में हैं। फूलपुर का जो आंकड़ा है उनतालीस दशमलव छियालीस फीसदी है और इलाहाबाद का जो है, इलाहाबाद सीट का इकतालीस दशमलव जीरो चार फीसदी लोगों ने मतदान किया है। तो ये आंकड़े बहुत उत्साहजनक नहीं है, लेकिन कुछ वोटर्स हमारे साथ हैं जिन्होंने मतदान किया है। अपनी स्याही दिखाइए कि आपने कहां पर, सभी लोग दिखाइए। तो ये सब लोगों ने मतदान किया है, इनसे बात करते हैं। ये बताइए कि आपने वोट डाल दिया है, कौन से मुद्दे थे जिन मुद्दों को लेकर आपने वोट किया है?
विकास निश्चित तौर पर भाजपा की सरकार ने विकास किया है, भाजपा की सरकार ने विकास किया है और मोदी जी ने भारत को एक नया स्थान, एक कीर्तिमान स्थापित किया है। योगी जी ने सुरक्षा का जो मानक तैयार किया है और जो मापदंड उत्तर प्रदेश में स्थापित किया है उसका कोई जवाब नहीं है।
ठीक है, आप बताइए कौन से मुद्दे हैं जिन मुद्दों को लेकर आप लोगों ने वोट किया है? युवा भी हैं आप लोग।
हम लोग देखिए, विकास तो पहले नंबर पर है, बाकी युवाओं के लिए जो है रोजगार के अवसर खुले हैं, सब चीजें हैं, बस इतना ही।
इस मुद्दे को लेकर माता जी आपने भी वोट डाल दिया?
हाँ।
दिखाइए स्याही अपनी।
या देखिए ना।
आ वाह वाह, आ, कौन सा मुद्दा था, किस मुद्दे पर वोट किया आपने?
हाँ। का मुद्दे पे का हमका उ सब नहीं ना मालूम मुद्दे वाला का
मुद्दा नहीं मालूम, वोट तो डाल दिया।
वोट डाल दिया।
सरकार बढ़िया काम कर रही है,
हाँ, सरकार के डाल दिया वोट, अब सरकार हम के देखे।
अब सरकार आपको भी देखे।
हाँ, हम कहूँ के देखे भाई।
आप युवा हैं, ये बताइए आपने वोट किया?
जी बिल्कुल दिया है।
किस मुद्दे पर वोट किया है?
देखिए, हम लोग तो बचपन से देख रहे हैं, लेकिन अभी हमें जो सरकार पसंद आई है, इससे पहले जो है मैं नहीं जानता क्योंकि बहुत से सरकारी थी, लेकिन अभी मुझे जो सरकार इस समय प्रेजेंट टाइम चल रही है वो हमारे लिए मतलब विकास से देखा जाए हर एक चीज मतलब
जी।
पहली बार वोट दिया आपने?
न, हाँ, ये पहली बार मैंने दिया है।
पहली बार आप मतदाता बने हैं।
जी जी जी।
ठीक।
तो कि जो लोकतंत्र में अधिकार मिला हुआ है मतदान करने का, इसको देने के बाद कैसा लग रहा है आपको?
हमें तो बहुत अच्छा लग रहा है और ऐसे ही चलता भी रहेगा आगे तक।
तो निश्चित तौर पर देखिए कि सभी मतदाता जो हैं वो अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं।
बिल्कुल।
मतदान की रफ्तार धीमी जरूर है, लेकिन ये उम्मीद की जा रही है कि अब धीरे धीरे छह बजे तक मतदान का समय है, लोग घरों से निकलेंगे। और News18 भी लगातार मतदाताओं से यही अपील कर रहा है कि लोग घरों से निकलें और लोकतंत्र में जो उन्हें मताधिकार का अधिकार मिला हुआ है उसका प्रयोग करें और अपने लिए एक बेहतर सरकार चुनें।
हाँ।
जी।
बिल्कुल, अपनी भागीदारी कम से कम सुनिश्चित करनी चाहिए। और अब अब शंकर के पास हम आपको लिए चलेंगे। आ, शंकर, अब थोड़ा सा मामले को सियासी मैं चाहूंगा, आप जब भी समझा रहे थे सीटों के बारे में, किन सीटों पर आपको ऐसा लगता है कि एकदम वॉकओवर जैसी स्थिति नहीं है, माइलेज देने जैसी स्थिति नहीं है, कहां टाइट फाइट आप महसूस कर पा रहे हैं? शंकर।
देखिए, राजधानी दिल्ली की अगर बात करें तो राजधानी दिल्ली के जो तमाम सीटें हैं इसलिए चर्चा के केंद्र में है क्योंकि जिस तरह से अगर बात करें मनोज तिवारी की बात करें तो मनोज तिवारी वाली सीट जो है वो बहुत कांटे के टक्कर है, क्योंकि मनोज तिवारी के साथ साथ उस सीट पर Congress के काफ़ी युवा नेता कन्हैया कुमार है और इस सीट पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी वहाँ पर प्रचार कर चुके हैं।
जी।
और दूसरी तरफ देखा जाए तो केजरीवाल जो आम आदमी पार्टी के हैं तो वो कन्हैया कुमार को अपना समर्थन दे रहे हैं। जिस तरह से rahul gandhi की बात करें, rahul gandhi के पार्टी के उम्मीदवार हैं कन्हैया कुमार, तो वो टक्कर दे रहे हैं, तो वो सीट बेहद सबसे ज़्यादा चर्चा का केंद्र में है।
जी। चलिए, हाँ जी जी, चलिए, वक्त थोड़ा सा और कम हो गया।
दूसरी सीट की अगर बात करें जो बांसुरी स्वराज की बात करें ना।
मैं हाँ मैं आपको रोकना चाहूंगा शंकर, वक्त की थोड़ी कमी है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सर्वेश हमारे साथ बने रहे, सर्वेश का भी बहुत बहुत शुक्रिया। और अमित कुमार सीवान से अपडेट दे रहे थे, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और ये जो तमाम अपडेट्स हैं वो हम अपने दर्शकों तक पहुंचाते रहेंगे और यहाँ पर रुकेंगे एक ब्रेक के लिए।